वेलकम गाइज, वेलकम तू और चैनल, रियल किंग ओफिशल आपका हमारी चैनल में फिर सवागत है, हम डिसकस करेंगे स्टेक, सिसी और अंसियमाई, सिसी का, जो कैसीसी टीटिटेन हो रहे हैं, उनके बारे में डिसकस करेंगे स्टेक और अंसियमाई के बीचे मेच खेला रात को साड़े आठ बजे मेच खेला जाएगा सुलाबिया क्रिकेट ग्राउंड कुएट में ये एक इंटरनेशनल क्रिकेट ग्राउंड है दोनों टीम्स भी बहुत अच्छी है इन दोनों टीम्स में बहुत बड़े-बड़े खेल रहे हैं देखना एक तरफ बेटिंग है इनका टक्कर होने वाला है सबसे पहले हमारा टेलेग्राम चैनल रियल किंग ओफिशल जल्दी से जल्दी जाके जोइन कर लो नीचे डिस्क्रिप्सिन में लिख दिया है फर्स्ट कमेंट बिन किया है फाइनल टीम वह भी फ्री ओफ कोष्ट फ्री टीम आपको हर मेच की य के तो हाइस्ट 250 भी बना है T10 का ठीक है ना जिसमें अधनान इद्रस ने 174 के ऐसे रन मारे थे वो हाइस्ट बना था लोएस्ट यहां पर पांच भी बना है बहुत बुरी टीम भी खेलती है यहां पर यह दोनों टीम सच्छी है बात करते हैं NCMI की जेवियर इंटरनेशनल पर अपने दिन पर हैंडर मार सकता है यह है केला बंदा वह प्लेरा टीम का और मैच का सबसे अच्छा केप्टन基本 की चोइस है फिलेपन कि विकेट केपिंग नहीं करेगा तो बॉलिंग लेके भी आ सकता है पर लास्ट मैच में आज सुबह जो मैच हुआ है इनका इनके एक शिलवाखों सुबह को लगबग 30-34% लोगों के पास था, सौधा बोल में 26 रण मना जिया, ड्रीम टीम में आगे तो क्लिन स्विप दिलवा गए थे, तो ये अच्छे प्लेयर है, वन डाउन बेटिंग कर रहे हैं, पहले बेटिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा इंपोर्टिट हो जाते हैं, मनजूला परसुना भाई, क्या बोलर है ये बंदा, सबसे बढ़िया बोलर है, टीम का और मैच का भी हो सकता है, टोप अटर में बेटिंग करने आया है, पर बेटिंग इतनी अच्छी नहीं करता है, मुस्तपा अच्छी बेटिंग कर लेते हैं, नीचे आया थे, डग हुए थे, पर बहुत अच्छी बेटिंग कर लेते हैं, मुस्तपा से आप कम से कम यहां बीश्टीस रण expect कर सकते हो, नमीश लतीफ भी all round रहा है, अगर नमीश लतीफ ओपनर करते हैं तो captain wise captain के choice है, कैसे पता चलेगा, हमारे टेलेग्राम से जुड़े रहो, ठीक है, वहाँ पे आपको पता चलेगा, opening कर रहे हैं, अगर नहीं कर रहे हैं, मैं अपने आप captain wise captain का pick, आपको देदूगा, तो telegram का लिंक है नीचे, join कर लो वहाँ से, मीजन अली ने गुनी सरन मनाया वाकी betting से इंज के कुछ ज़्यादा expectation मैं नहीं रखता, bowling के करें, शाहिद ने दो ओर किया, कत्ती सरन पड़े भाई इनको, एक विकेट मिली, पर ये match बहुत बड़ी team के सामने था, इनका problem ये था, team यही NCMI दोनों में अच्छी है, यहां पर मत दे को, यह team था, अधनान इद्रस वाली team के साथ, अधनान इद्रस आज भी 84 प्लस दो विकेट ऐसे कुछ कर गए थे, ठीक है, बाश्रत अली दो और एक विकेट बहुत अच्छे बोल रहा है, लाश्ट में चार विकेट लेके गए बात करते हैं, इनके प्लेयर्स की, मकरानी, बेटिंग में दियो हैं, बहुत अच्छे प्लेयर हैं, पर दियो हैं, बेटिंग में, करते हैं, बोल लिंग, आपको ओल राउंडर एजे नहीं दिकेए, बहुत कभी कबार रन बना लेते हैं, जब team सामने छोटी हो, यह बड़ एक से भी कोई ज़्यादा expectation नहीं है, सुरेश की बात करें, ज़्यादा कुछ नहीं है, इनका भी, अंजल ने यह लू की बात करें, यह भाई बोलर हैं, पर recently पता नहीं इनको क्या है, नहीं बेटिंग नहीं मिल रही है, यह बोलिंग मिल रही है, टीम के एक अच्छे बोल बोलिंग किया था, तो ठीक ठाक बोल रहा है, एक अधी विकेट लेकर आपको दे सकते हैं, पहले बोलिंग करते हैं, ज़्यादा इंपोर्डेंट रहते हैं, मुस्थवा, आज डग हुए थे बाई, और यह बोलिंग करने भी नहीं आये थे, आप देख सकते हो यहां पर मैं एकस्पेक्ट करता हूँ, देख लो रिसेंट, देख लो 26, 25, 20, 58, 20, तो डगवक्त नहीं होते हैं, यह प्लेर अच्छे घासी बैटिंग कर लेते हैं, तो इनसे गोल राउंडर सेक्शन में दियो है, बहुत कम सेलेक्शन है, यह अपने को लेकर चलना, यह अपने को क् एक्विकेट, गुंचा लीस विकेट, गुंचा लीस रन एक्विकेट, रिसेंट ली यह बोलिंग ही कर रहे हैं, यहां से भी पता चल रहा है, पर इनको ट्राई कर सकते हैं, अगर बोल लिए, ऑपनिंग करता है, फेन कोड़ पर पहता चल जाएगा आपने को, साजीर, 0-13 जीरो एक एक दो डीजू जेव यह भाई क्या प्लेयर है आज इसने दो रन बनाया यह मैच छोड़ दो ठीक है इकावन चापन त्रियानी सेवंटी नाइन फिप्टीवन मतलब हर मेच में फिप्टी मार यह बंदे नहीं यह वो प्लेयर है सबसे अच्छा केप्टन वाइस के बोलर है जो उसकी बात करें ठीक टाग बेटिंग बोलिंग दोनों कर लेते हैं अल राउंड रहे पर बोटिंग बहुत कम आथी हैं बहुत नीचे करते हैं ज्यादा कुछ खास नहीं है, एक तीन विकेट, एक विकेट, रोबिन, मैथ्यू अगर खेलते हैं, तो आप जील में ट्राई कर सकते हो, कुदूस, यह इंटरनेशनल प्लेर है, भाई, शारू कुदूस की बात करें, इंटरनेशनल प्लेर है, खेलते हैं, तो डेफिनेटली अदार कर साथन ओपनिंग किया, 25 बोल में, अली जाहिद ने ओपनिंग किया, 37 में 25, अली जाहिद बोलिंग भी यह थे, एक अवर, अब दूल सीवे, एक अवर, जिरो विकेट, सयद मोनी, अब भाई, यह तीन बोलर देखो, अब एक बोलर और है, अनफकर जिसने के इनका, इनर्चनल बोलर है, वो भी, उसने बोलिंग किया नहीं, कली कहंसारी, या, टीटन का सबसे बेस्ट, इनका कथ का बोलर है, जिसने, बहुत लोग परेशंट लोगों के पास है, 10-12% के पास है ये भी इसने पहला और किया ना तीन ही रन दिया सामने कौन से बड़े बड़े प्लेयर्स ठीक है दूसरे में कितना रन दिया 8 रन दिया और एक विकेट लेके चला गया बहुत अच्छा प्लेर है ये भी लिया जी अपने दिन पर मतलब 4-5 विकेट लेके जा सकता है उस ट्राइब का प्लेयर है डोमेश्टिक का अली जाहीर ठीक ठाक बोलिंग कर लेते हैं अली जाहीर भी तो यहां से मैं ट्राइब बोलू आपको तो इस टीम की क्या है बोलिंग श्ट्रोंग है बोलिंग बहुत स्ट्रोंग है और सामने टीम की क्या है बेटिंग ठीक है डिजू जेवियर है जो डिजू जेवियर की वे आपन बात कर रही थे वो एकेला ही एक वोल बनके खड़ा है भाई उनका दर्वेट बड़ बनके खड़ा है ठीक है अगर वो नहीं खेलता तो ये इनको ओल आउट कर सकते हैं पर वो खेलेगा वो खेल भी रहा है तो ये बैटल देखने लाएक होगा या अच्छा मैच होगा डोमेश्टिक का ये दर्वी मान सकते हैं इनका ये दोनों अच्छी टीम्स खेलते हैं इसलिए वीडियो बना रहे हैं अनीस इकबाल सत्रा साथ साथ जीरो आठ कोई ज्यादा खास नहीं है जुद्य सल्दा इनके कैप्टन है कोई खास इनका परफॉर्मेस नहीं है खालिक लिया दियो कभी कब पर बोलिंग कर लेते हैं दस डीनबी पांच दो विकेट जीरो नौमान सयद यह अच्छे प्लेर हैं इंट्रनेशनल तक खेल चुके हैं अच्छे प्लेर डेफिनेटली पिक कर सकते हो खेलते हैं तो डीनबी साथ साथ एक गुंतिस थोड़ा नीचे बेटिंग करते हैं वि बोलिंग बेटिंग दोनों करते हों दिख जाएंगे अली जाहिरो अपनिंग करते हों दिख जाएंगे आपको 37-0 आज ही मैच में 0-9-6-12-0 विकेट को ज़्यादा खास है नहीं दादार कर साथ 30-33-14 यही मैं बोल रहा हूं इस टीम की बेटिंग कोई खास नहीं है इस मै बोत की बात करें 11-10-14 डीनवी डीनवी खाली कंसारी मैं अल्रेडी डिसकस करते हूं कैप्टन वाइस कैप्टन की चोईस है नवी दुफाकर इन्होंने आज बोलिंग नहीं की थी दीनवी देखो 21-1 विकेट 7-0 विकेट 9-0 विकेट अच्छे प्लेयर है नौत एहमद भी अच्छे प्लेयर है 2-0-1 याज मस्कूर 1-1-2-1-0 पर बहुत अच्छी वाई एकोनमी इनकी देखो गए ना तो बहुत अच्छी रही आज की एकोनमी रहती है सयद मौनी इंट्रनेस प्लेयर है यहां ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रहे हैं यह भी मैं नोटिस कर रहा हू दो तिन मैच खेल चुके हैं कोई विकेट इनको मिला नहीं है पहले दो विकेट जिरू विकेट था ट्राई करेंगे अपन क्योंकि सामने टीम जो अंशे माई है उसके सामने अच्छे बड़े बोल रहा है इनके ट्राई करना अपना बनता है सो यह सॉलमा नारून की बात क करने का बात करते हैं टोस की टोस कैसा आएगा उस पे थोड़ा परेफरेंस हो सकता है फिलाल के आप यह स्क्रीन सोट लेकर रख सकते हो एक टीम मैंने बनाई है फाइनल टीम हमारे टेलेगराम चैनल पर आएगी रियल किंग ऑफिशिल पे नीचे लिंक दिया हुए डिस्क कर को लिए ओपनिंग करेगा यह तीन इनके बोलर लेने की मैंने कोशिस किए भी पांच छेवर इसका कवर करने की कोशिस करूं अब एक दो चेंज मैं कर सकता हूं मैं क्या कर सकता हूं मैं टोस के बाद देखूंगा कौन ओपनिंग कर रहा है कौन कुछ कर रहा है माकरानी क खोना सकता हूं रियाज मश्कूर को ले सकता हूं तो उसकी बोलिंग भी बहुत अच्छी है तो उसको ले सकते हैं दो-तिन चैन्जेस हो सकता है फिलाल के लिए कैप沒關係 टेism को बनाओंगा